नमस्कार, मैं हिमांशु कुमार, आप देख रहे हैं bharat live. कन्हैया कुमार, इस नाम का जिक्र आते ही आपके दिमाग में अखबारों और नेशनल टेलीविजन की सुर्खियां चलती होंगी, जहां उन्हें देशद्रोही साबित करने की कोशिश की गई। हालांकि अभी तक ये साबित नहीं हो पाया है, अदालत में है, अब देखने वाली बात होगी क्या कुछ जो है रिजल्ट आता है। लेकिन बता दें कि कन्हैया कुमार, जिन्हें विश्व की सबसे प्रतिष्ठित पत्रिकाओं में से एक फॉर्ब्स ने विश्व के सबसे प्रभावशाली व्यक्तियों में से एक चुना है, बीस सबसे प्रभावशाली व्यक्तियों में से एक, जिसमें से प्रशांत किशोर का भी नाम है। हम बता दें कि कन्हैया जो जे एन यू के छात्र संघ के पूर्व अध्यक्ष रहे हैं और बता दें कि हाल दिनों में उन्होंने जो है JDU के मंत्री अशोक चौधरी से मुलाकात की और मंत्री अशोक चौधरी से मुलाकात करने का मतलब आप समझ सकते हैं, क्योंकि मंत्री अशोक चौधरी से जो भी मुलाकात करता है वो या तो JDU में शामिल हो सकता है या फिर वो समर्थन देने के लिए तैयार रहेगा, क्योंकि JDU के मंत्री अशोक चौधरी को माना जाता है कि वो टूट तोड़ने में जो है किसी भी विधायक को, नेताओं को जो है काफ़ी कुशल हैं। तो बता दें कि इसके बाद जो है राजनीतिक सरगर्मी बढ़ गई है। बीजेपी के नेता कह रहे हैं कि ये हो ही नहीं सकता कि कन्हैया कुमार जो है वो एनडीए में शामिल हों, लेकिन JDU के जो कार्यकर्ता हैं और लोगों से अलग अलग मीडिया संस्थान के लोग बात कर रहे हैं, उनका यही कहना है कि हाँ, कन्हैया कुमार में क्या दिक्कत है कि अभी तक आरोप सिद्ध नहीं हुआ है और अगर कन्हैया कुमार चाहते हैं तो वो JDU में शामिल हो सकते हैं, JDU की तरफ से कोई दिक्कत की बात नहीं है। हालांकि ये अलग बात है कि JDU के प्रवक्ता जो हैं इसको डिफेंड करते हुए नजर आए और उन्होंने कहा कि अगर वो अपनी कम्युनिस्ट पार्टी छोड़कर आते हैं और JDU में शामिल होते हैं, हमारे विचारधारा को अपनाते हैं तो सही है। हालांकि ये तो उनका काम है जो अपने तरीके से उस बात को रख रहे हैं, लेकिन एक बात स्पष्ट है, कन्हैया कुमार के बारे में अब ये कयास लगना शुरू हो गया है। हम बता दें कि कन्हैया कुमार जो सी पी आई से हैं और सी पी आई को लेकर भी कभी विवादित बयान उन्होंने दिया है और उन्होंने कहा था कंफ्यूजिंग पार्टी ऑफ इंडिया। इसके साथ ही हाल में हैदराबाद में जो है तीन दिवसीय मीटिंग हुई थी सी पी आई की, जिसके वो सदस्य हैं, और वहां पर उनके खिलाफ निंदा प्रस्ताव लाया गया। कहा जाता है कि वह उसमें जो है पार्टी के बड़े नेता जो डी राजा मौजूद थे और वहां कम से कम एक सौ दस लोग थे, जिसमें से मात्र तीन लोगों ने कन्हैया कुमार का समर्थन किया, बाकी के लोग जो हैं निंदा प्रस्ताव का समर्थन किया। अब आप सोच रहे होंगे किस बात का निंदा प्रस्ताव। हम बता दें कि एक दिसंबर को बिहार में जो सी पी आई का कार्यालय है वहां पर मीटिंग हुआ था और वहां पर एक नेता के साथ कन्हैया कुमार पर आरोप है कि उन्होंने बदसलूकी करी, मारपीट की, जिसके बाद उनके खिलाफ निंदा प्रस्ताव लाया गया और सी पी आई की हैदराबाद की जो नेशनल लेवल की मीटिंग हुई उसमें से एक सौ दस लोगों में से एक सौ सात लोगों ने उस निंदा प्रस्ताव का समर्थन किया, यानी कि वो कन्हैया कुमार को इसके लिए दोषी मानते हैं। इसी बीच कन्हैया कुमार का मंत्री अशोक चौधरी से मिलना कहीं ना कहीं इस बात को बल देता है कि हो सकता है कि वो JDU की सदस्यता ले सकते हैं। हालांकि इस पर राजनीतिक सरगर्मी भी तेज हो गई है, लेकिन जो है कुछ स्पष्ट नहीं हो पा रहा है, लेकिन JDU की तरफ से कोई बहुत जो है कह सकते हैं विरोध नहीं है। वो कह रहे हैं कि अगर वो कम्युनिस्ट विचारधारा को छोड़कर आते हैं, JDU के साथ शामिल होते हैं, तो इसमें कोई JDU को दिक्कत नहीं है। हालांकि बीजेपी जिसकी राजनीति ही कन्हैया कुमार के विरोध में रही, आप देख रहे होंगे जब दो हज़ार उन्नीस का लोकसभा चुनाव था तो बार बार देशद्रोही जैसे शब्दों का इस्तेमाल किया गया और टुकड़े टुकड़े गैंग का इस्तेमाल किया गया। कन्हैया कुमार और अन्य लोगों जैसे लोगों से देश को सावधान रहने की बात कही गई। तो फिर अब कैसे ये संभव होगा कि कन्हैया कुमार की एंट्री JDU में होगी, ये आने वाले वक्त में पता चलेगा। लेकिन अब स्पष्ट है कि JDU के लोगों को परेशानी नहीं है। अगर कन्हैया कुमार JDU में एंट्री करते हैं तो क्या ये एनडीए गठबंधन का क्या फिर स्वरूप होगा? क्या एनडीए कन्हैया कुमार को स्वीकार कर पाएगा या फिर नीतीश कुमार एक तरह से बीजेपी पर दबाव बनाना चाहते हैं? राजनीति में अपनी रणनीतियाँ होती हैं, अपने तरीके होते हैं, लेकिन एक बात तो स्पष्ट है कि जब से कन्हैया कुमार मंत्री अशोक चौधरी से मिले हैं, बाजार में या राजनीतिक गलियारों में जो सियासी सरगर्मी वो बढ़ गई है और कयासों का दौर चल रहा है। आप देखते रहें bharat live, हम आपको पल पल की खबरों से लगातार अपडेट करते रहेंगे।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह बिहार के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।